Good morning friends, GST platform के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। जी हां फ्रेंड्स, जनवरी 2021 से जीएसटी पोर्टल के ऊपर अब आपको GSTR-1 जो है वो देखने को नहीं मिलेगा। पोर्टल के अंदर ये अपडेट लाया गया है और इसमें GSTR-1 आप कब देख सकेंगे और कैसे आपको फाइलिंग करनी है GSTR-1, ये समझना अब बेहद जरूरी है, क्योंकि जनवरी महीने के जो इनवॉइसेज होंगे वो अगर आपको अपलोड करना है तो उसके लिए ये चीज समझना होगा। आप देख पा रहे हैं मैंने ओपन करा है जनवरी 2021 का GST RETURN डैशबोर्ड। यहां पर आप देख पा रहे हैं सिर्फ और सिर्फ ऑटो ड्राफ्टेड आईटीसी स्टेटमेंट दिखाया जा रहा है। यहां पर GSTR-1, GSTR-2A और GSTR-3B तीनों ही टाइल्स जो हैं वो गायब कर दी गई हैं। तो क्या अब जनवरी से GSTR-1 file ही नहीं होगा? इस चीज को समझने के लिए अब आपको जो हमारा फर्स्ट जनवरी 2021 से क्यूआरएमपी स्कीम लॉन्च कर दिया गया है उसको रेफर करना पड़ेगा। उसके हिसाब से पोर्टल जो है अब चीजों को चेंज कर रहा है। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे मैंने ओपन कर लिया है सर्विसेज टैब के अंदर जाके रिटर्न्स टैब और opt in for quarterly return. अब यहां पे आप देखेंगे तो 2021 के लिए आपका जो ऑप्शन है यहां पर क्वार्टरली है या मंथली है, क्योंकि आपको यह पता होना चाहिए कि 5 दिसंबर 2020 से लेके 31 जनवरी 2021 के बीच एक विंडो आपको दी जाएगी जिसमें आप इस फ्रीक्वेंसी को चेंज कर सकते हैं एज पर द नोटिफिकेशन। जी हां फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन ला करके गवर्नमेंट ने यह चीज बिल्कुल क्लियर करी थी, जो कि यह बताती थी कि आपने अगर GSTR-3B अक्टूबर महीने की रिटर्न 30 नवंबर तक फाइल कर दी है तो आप अपनी क्वार्टरली रिटर्न स्कीम में जा सकेंगे और पोर्टल जो है अकॉर्डिंगली आपको शिफ्ट कर देगा। और एक दिन आपके पास एसएमएस भी आया था कि आपने रिटर्न डिफॉल्ट करी है, तो उसका मतलब ये था कि आपका जो रिटर्न फाइलिंग फ्रीक्वेंसी है या तो वो क्वार्टरली में या फिर मंथली में शिफ्ट कर दिया गया है। तो अब आपको यहां पर यह चेक करना है कि आपका जो क्वार्टर फोर का रिटर्न है फ्रीक्वेंसी उसके लिए मंथली है या क्वार्टरली है। क्वार्टरली आप जब शिफ्ट करेंगे और इसे सेव कर लेंगे और आप अपने डैशबोर्ड पे चले जाएंगे तो आपको जनवरी 21 के अंदर GSTR-1 जो है वो फाइल करने नहीं दिया जाएगा, क्योंकि क्वार्टरली रिटर्न फाइलिंग वालों के लिए जो नियम में बदलाव किए गए हैं उसमें यह बताया गया है कि अगर आप क्यूआरएमपी स्कीम लेते हैं तो आपको GSTR-3B और GSTR-1 दोनों ही फाइलिंग जो है वो क्वार्टरली बेसिस पे करनी है और मंथली बेसिस जो है आपको अलाउ नहीं करेगा पोर्टल। अब यहां पर सवाल ये आता है कि इसे अगर हम लोग चेंज करना चाहते हैं मंथली और लाना चाहते हैं GSTR-1 monthly basis पे तो क्या करें? इसके लिए आपको जाना है सर्विसेज टैब, रिटर्न्स टैब के अंदर opt in for quarterly return. अब देखिए वहां पर GSTR-1 आएगा कैसे। इसको आप करेंगे मंथली और यहां पर कर देंगे सेव। अगर आपका मंथली है तो आपको GSTR-1 जो है पोर्टल पे दिखेगा, लेकिन अगर आप क्वार्टरली होंगे तो आपका पोर्टल जो है वो GSTR-1 आपको नहीं दिखाएगा। अब यहां पर हम लोग करेंगे कंटिन्यू टू रिटर्न डैशबोर्ड और जनवरी महीने की रिटर्न आप सर्च करेंगे तो यहां पर आप देखेंगे तो GSTR-1 के अंदर जो फाइलिंग डिटेल्स है वो आपके लिए अवेलेबल करवा दी गई है। अब यहां पर आप अपनी जनवरी महीने की जो भी इनवॉइसेज हैं वो आप अपलोड कर सकते हैं। तो सर ये चीज आप आपको समझनी है कि क्वार्टरली रिटर्न फाइलिंग के लिए अगर आपका पोर्टल शिफ्ट हो चुका है तो आपको GSTR-1 नहीं दिखेगी। और इसके लिए विंडो जो रहेगा, ये विंडो आपको कब तक यूज करना है। अगर आप क्वार्टरली से मंथली या मंथली से क्वार्टरली जाना चाहते हैं तो 5 दिसंबर से लेके 31 जनवरी 2021 का विंडो जो है आपके पास अवेलेबल है। अगर 31 जनवरी तक आप कर लेते हैं तो ठीक है, अदरवाइज जनवरी से मार्च के लिए जो पोर्टल ने आपके लिए फिक्स कर दिया है वही रिटर्न फ्रीक्वेंसी के साथ आपको इन 3 महीनों की रिटर्न्स जो है वो फाइल करनी होगी। इन सारी चीजों की डिस्कशन हमने अपनी दिसंबर महीने की जो हमारी मंथली टैक्स मैगजीन थी, जो कि हमारी new GST return special coverage वाली थी, अगर आपने ले रखी है तो आपने देखा होगा उसमें हमने इन सारी चीजों को, सारे सेक्शंस को कवर किया हुआ है। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं कराई है तो आप इसकी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। सब्सक्रिप्शन के लिए आपको नंबर्स स्क्रीन पे दिए गए हैं, इन नंबर्स पे कॉल करके, ईमेल करके, आप व्हाट्सएप करके भी डिटेल्स जो है वो मैगजीन की ले सकते हैं और दिसंबर महीने की सब्सक्रिप्शन ले सकेंगे। साथ ही साथ जो जनवरी 21 की मैगजीन है इसमें हम लोग नोटिफिकेशन 92, 93 और 94 जिसमें जीएसटी के अभी तक के सबसे बड़े बदलाव किए गए हैं उसको इनकॉर्पोरेट किया है और वो 2 से 3 दिनों में फाइनल हो जाएगी। तो ये 2 महीने की मैगजीन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकती है और आने वाली जो मैगजीन्स होंगी इसका इंपैक्ट आपको उसमें भी देखने को मिलेगा। तो जिन्होंने भी सब्सक्रिप्शन नहीं कराया है इन नंबर्स पे कॉल करके आज ही अपनी कॉपीज बुक कर लें और अपने आप को अपडेट रखें जीएसटी के चेंजेस के साथ। अब देखिए जो ये रूल 59 है जिसमें इन्होंने GSTR-1 को अमेंड किया था, उसमें इन्होंने क्या बोला था। इसमें इन्होंने बोला है the registered person required to furnish return for every quarter under proviso to subsection 1 of section 39। यानी कि जो क्वार्टरली रिटर्न फाइल करेगा उसे क्या करना है, the details of such outward supplies of goods और services as he may consider necessary for the first and second month of a quarter up to a cumulative value of 50 lakhs using invoice furnishing facility. यानी कि अगर आप यहां पर देखेंगे तो आपने अगर क्वार्टरली कर दिया है ऑप्शन तो आपको GSTR-1 तो नहीं दिखेगा, लेकिन आने वाले 1 से 2 दिनों के अंदर अब आपको वहां पर एक अलग टैब यानी कि इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी जो है वो दिखाई जाएगी, क्योंकि आप लोगों के लिए जो क्वार्टरली रिटर्न में जाना चाहते हैं उसके लिए GSTR-1 के साथ साथ ये एक एडिशनल फर्निशिंग की फैसिलिटी जो है वो दी जाएगी, जिसमें आपको 50 लाख रुपए तक की वी टू बी वैल्यूज जो है वो अपलोड करनी है पहले और दूसरे महीने के लिए एक क्वार्टर की। और इसका जो टाइम पीरियड होगा वो होगा first day of the month succeeding such month till the thirteenth day, यानी कि जनवरी महीने की जो आप आईएफएफ की फाइलिंग करेंगे वो कब तक कर लेनी है आपको, वो कर लेनी है 1 फरवरी से लेके 13 फरवरी 2020 में। तो GSTR-1 इसीलिए नहीं आ रहा है आपके पोर्टल पे क्योंकि वहां पर क्वार्टरली किया गया होगा, आप उसे चेंज करेंगे मंथली में तो आपको जो है GSTR-1 देखने को मिल जाएगा। तो ये काफी लोगों को कंफ्यूजन आ रहा था कि GSTR-1 जो है जीएसटी पोर्टल पे इनेबल ही नहीं हुआ, टाइल्स ही एक्टिव नहीं है, ऐसा क्यों हो रहा है। चलिए इस वीडियो को यही एंड करते हैं। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, ताकि मैक्सिमम लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंच जाए कि GSTR-1 पोर्टल पे क्यों नहीं आ रहा है और किन बातों का अब आप ध्यान रखेंगे ताकि GSTR-1 जो है आप सक्सेसफुली फाइल कर सकें। और 31 जनवरी से पहले ऑप्शन जरूर इनेबल कर लीजिएगा, अदरवाइज जो ऑप्शन बाय डिफॉल्ट चला गया है उसी की फाइलिंग आपको करनी होगी। अगर आपने हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम ट्यून इन किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिया गया रेड कलर का सब्सक्राइब बटन प्रेस कर लीजिएगा, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक रेगुलरली पहुंचती रहे। मैगजीन सब्सक्रिप्शन के लिए आपको नंबर्स स्क्रीन पे फ्लैश किए जा रहे हैं, इस पे कॉल करके आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। Thank you and have a nice day.